दोस्तों, salasar techno इंजीनियरिंग की बात करें तो स्टॉक के अंदर आज लोअर सर्किट लगा और इसके पीछे वजह है बाजार में ज़बरदस्त बहुत ही भारी गिरावट। एक तरह से मार्केट पूरा क्रैश कर गया कोरोना काल के बाद पहली बार और इसका असर भी देखने को मिला। लेकिन क्या इस गिरावट का फ़ायदा उठा के हमें salasar techno में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? तो कंपनी के विजन को समझेंगे और क्या वाकई में आने वाले समय ये स्टॉक मल्टीबैगर बन सकता है। दूसरी तरफ अगर हम infibeam avenues की बात कर ले तो इसके अंदर भी काफ़ी बढ़िया नहीं, लगभग सात परसेंट के आसपास की गिरावट है, लेकिन अच्छी बात रही कि लोअर सर्किट नहीं लगा। अब आने वाले समय ये एक बड़ा स्टॉक बन सकता है, ये कंपनी कमाल कर सकती है, इसका जो बिजनेस है वाकई में इसको ऊंचाइयों पे लेके जा सकता है। तो क्या इन्वेस्टमेंट करना चाहिए और बाजार के लिए आगे की क्या संभावना उसको भी समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से, क्या इस समय बाजार में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सरकार तो एनडीए की बन रही है, यानी रिपीट हो रही है तीसरी बार मोदी सरकार, फिर क्यों इतना बड़ा डर लग रहा है बाजार को? तो आप देख सकते हो कि जो बहुत बड़ी गिरावट हुई इसमें आप देखें तो लोगों को बहुत भारी नुकसान हुआ। आज 45 लाख करोड़ रुपए डूबे हैं इन्वेस्टर के, बहुत ज़बरदस्त। और जिस तरह से देखें तो कल्पना से परे ये नुकसान है। और एक ही दिन में 6000 पॉइंट की भारी भरकम गिरावट बीएसई सेंसेक्स में होना और 1900 पॉइंट की भारी गिरावट अगर हम देखें कि वो निफ्टी में हो जाती है तो ये कल्पना के परे ही कहा जाएगा। तो ये जो भारी भरकम लॉस हुआ है लोगों का, तो इसके पीछे जो रीज़न निकल कर आया है कि इस बार एनडीए को पूरी उनकी सीट जो चाहिए वो नहीं मिल पा रही है, यानी 272 की एक सरकार बनाने के लिए मेजोरिटी सीट चाहिए तो 244 के आसपास ही बीजेपी के पास सीट दिखाई दे रही है और पूरा एनडीए 294 के आसपास है। तो सरकार बनाने के लिए दूसरे सहयोगों का साथ लेना होगा। तो एक तरह से ये इस बार जो सरकार होगी वो मिली जुली सरकार होगी, यानी पूर्ण बहुमत बीजेपी के पास नहीं होगा। तो सरकार सहयोगियों के जो दल है उनके मदद से ही चलेगी। तो शेयर बाजार को इसी का डर है कि इस बार जो सरकार है वो पूर्ण बहुमत की सरकार नहीं है। और जब भी शेयर मार्केट के इतिहास को देखें तो जब भी स्पष्ट बहुमत की सरकार आई है तो शेयर बाजार के लिए वो काफ़ी शानदार ग्रोथ का दौर होता है, उसमें काफ़ी अच्छा प्रदर्शन करता है सेंसेक्स। और बीते दस साल में ये देखा है हमने, पूर्ण बहुमत की सरकार थी। तो बीते दस सालों में अगर आप देखें तो बीएसई सेंसेक्स में करीब पचास हज़ार अंकों का बड़ा उछाल देखने को मिला है। 2014 के पहले 21,222 के आसपास जो हमारा बीएसई सेंसेक्स था वो देख सकते हो कि 76,000 तक पहुंच गया था। तो ये आप देख सकते हो कि एक इतिहास रच दिया था बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने।
और हमारी जो इकोनॉमी है वो फाइव ट्रिलियन डॉलर के स्तर को छू गई। तो दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा ये मार्केट हमारा बन गया। लेकिन अब डर लगने लगा है कि जो इकोनॉमिक ग्रोथ है उसमें क्या असर होगा। तो साफ शब्दों में अगर कहें तो सेंटीमेंट पर कई कारक असर डालते हैं। इसमें जहां स्पष्ट बहुमत की सरकार के साथ इकोनॉमी की दिशा में सरकार द्वारा उठाए गए कदम भी शामिल होते हैं। और देख सकते हैं इंडियन इकोनॉमी पिछले दस सालों में दुनिया की सबसे तेज़ी से बढ़ने वाली अर्थव्यवस्था बनकर उभरी है। तेज़ रफ्तार के साथ विश्व की पाँचवीं सबसे बड़ी इकोनॉमी बनी। अब बाजार के साथ ये डो ये डर बन रहा है कि जो फैसले लिए जा रहे हैं सख्त, उसमें दबाव देखने को मिल सकता है। यानी जो गठबंधन की सरकार है वो सहयोगियों की रजामंदी लेकर ही फैसले लिए जा सकते हैं और उसमें कई फैसले बदलने भी पड़ सकते हैं जो इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए ज़रूरी है। तो अब देख सकते हो कि कुछ बड़े फैसले लिए जा सकते हैं जिससे सरकार की जो रेवेन्यू उसमें असर देखने को मिल सकता है और राज्यों को फ़ायदा हो, वैसे कुछ योजनाएं भी लाई जा सकती है। तो इसीलिए ये बाज़ार को डर लग रहा है। अब यहाँ पे अगर हम salasar techno इंजीनियरिंग की बात करें तो आज 19.05 के आसपास स्टॉक की क्लोजिंग रही 5% के लोअर सर्किट के साथ। तो यहाँ पे देख लो कि सर्किट लिमिट तो 5% ही थी, उतनी ही गिरावट हुई, लेकिन बाजार में बहुत बड़ी गिरावट हुई। लेकिन अगर हम इसके बिजनेस की बात करें तो बहुत ही शानदार बिजनेस है। कंपनी सोलर सेक्टर के लिए स्ट्रक्चर प्रोवाइड करती है और लगातार काफ़ी अच्छे इनको ऑर्डर मिले। पिछले दिनों इनको jet network business private limited की तरफ से 200 करोड़ का एक बड़ा ऑर्डर मिला है और ऐसे ही लगातार इनके ऑर्डर इनके पास आ रहे हैं। सोलर सेक्टर के लिए कंपनी काम कर रही है, ग्रीन एनर्जी के सेक्टर के लिए कंपनी काम कर रही है, जिस पे सरकार का फोकस है और आगे भी बना रह सकता है। इसके अलावा जियो जैसे इसके पार्टनर मिले हुए, जियो को ये लगातार टावर सप्लाई कर रहे हैं उनके नेटवर्क के लिए। और साथ में अगर आप देखें तो रेल विकास निगम लिमिटेड के साथ में इन्होंने जॉइंट वेंचर्स बनाए और ये दोनों मिलके इलेक्ट्रिक केवी लाइन के लिए काम कर रहे हैं। तो ये देख लो कि 174 करोड़ का इनको मध्य प्रदेश में एक बड़ा प्रोजेक्ट मिला जिसमें 49% की हिस्सेदारी salasar techno की है। तो इससे क्लियरली समझ में आ रहा है कि वाकई में इसके बिजनेस काफ़ी अच्छे है, बड़े-बड़े इनको क्लाइंट मिले हुए और बड़ी-बड़ी इन्होंने पार्टनरशिप की है, जिससे कह सकते हैं कि ये छोटा स्टॉक आने वाले इसमें बड़ा धमाका कर सकता है, काफ़ी बेहतर रिटर्न दे सकता है। तो कंपनी पावर सेक्टर के लिए काम करती है, कंपनी टेलीकॉम टावर सेक्टर के लिए काम करती है, रेलवेज के लिए काम करती है और ये सारे सेक्टर जो आने वाले समय बेहतर प्रदर्शन कर सकते हैं। ऐसे में ये जो स्टॉक है यह भी मल्टी बैगर बन सकता है और इसीलिए कम प्राइस में मिलने वाले स्टॉक में दाव लगाया जा सकता है और आने वाले समय बाजार में फिर तेजी का दौर शुरू होगा तो स्टॉक काफ़ी ज़बरदस्त दौड़ सकता है। अभी रिसेंटली इसने बोनस भी दिया है लोगों को, तो कम इसका जो ट्रैक रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है, बोनस देने वाली कंपनी है, दाव लगाया जा सकता है। अब चलते हैं हम infibeam avenues की तरफ। तो आप देखते हो कि 28.10 पर क्लोजिंग थी, 7.41% की गिरावट देखने को मिली। तो गिरावट बड़ी थी, लेकिन यहाँ पे जो सबसे बड़ी बात है, जो शुरुआत आज पॉजिटिव हुई थी 30.40 पर क्लोजिंग कल की 30.35 के आसपास थी।
इंट्राडे में 25.25 का लो बना। बहुत ज़बरदस्त स्टॉक गिरा, लेकिन निचले लेवल से रिकवरी देखने को मिली है और इस बात का सबूत है कि यहाँ पे अच्छी खासी खरीदारी देखने को मिल रही है। जैसे ही बाजार को एक अच्छी संभावना पॉजिटिव बनेगी तो स्टॉक दौड़ेगा जरूर और इसके पीछे वजह इसका बिजनेस। सबसे जो बड़ी बात है, कंपनी को अभी रिसेंटली ही रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से पेमेंट एग्रीगेटर का लाइसेंस मिल चुका है, यानी कंपनी अब पेमेंट डिजिटल पेमेंट के सारे लेन देन कर पाएगी, उसके लिए प्लेटफॉर्म उपलब्ध करा पाएगी। ऑनलाइन और ऑफलाइन डिजिटल लेन देन दोनों ही कंपनी कर पाएगी और ये बिजनेस काफ़ी अच्छा है। फ़ोन पे, गूगल पे जैसी सर्विस के साथ में ये कंपनी अपने बिजनेस को आगे बढ़ा पाएगी। इनको लाइसेंस ऑलरेडी मिल चुका है और कंपनी ई कॉमर्स और पेमेंट सॉल्यूशन ऑलरेडी उपलब्ध कराती है। काफ़ी अच्छा बिजनेस है इनके पास। कंपनी इंडिया के अलावा विश्व के काफ़ी देशों में कामकाज करती है और बैंकों के लिए स्पेशली ये सर्विस प्रोवाइड करती है। कंपनी देख लो कि कोर पेमेंट गेटवे बिजनेस में अलग अलग जो कम से कम 200 से ज़्यादा पेमेंट विकल्प देते हैं हर तरह के। आप देखें तो चाहे ऑनलाइन पेमेंट के लिए डिजिटल पेमेंट हो या फिर यूपीआई हो या फिर ऐप के माध्यम से हो, मोबाइल डिवाइस के माध्यम से हो, ट्वेंटी सेवन इंटरनेशनल करेंसीज में भुगतान कर सकते हैं इनके एक मोबाइल डिवाइस के जरिए। तो इसीलिए इनका बिजनेस वाकई में शानदार है और ये स्टॉक आने वाले समय बेहतर प्रदर्शन करता हुआ दिखाई दे सकता है। सबसे जो बड़ी बात है इसके लिए कि अब यहाँ पे दो जो भाई थे उसमें से जो बिजनेस है वो पूरा का पूरा एक भाई के हाथ में आ चुका है, यानी जो विशाल मेहता है वही अब बिजनेस को लेके आगे बढ़ेंगे, तो फैसला लेने में आसानी हो जाएगी और ये अपने बिजनेस को बेहतर तरीके से आगे बढ़ा पाएंगे। अभी रिसेंटली इन्होंने अब देखें तो एआई बिजनेस भी शुरू कर दिया, यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर इन्होंने बिजनेस शुरू किया है। गिफ्ट सिटी गुजरात से इन्होंने इसकी शुरुआत की और साथ में यूएस में भी एक कंपनी के अंदर बीस परसेंट की हिस्सेदारी ले ली है। तो यह एक बिल्कुल नए ज़माने का नया बिजनेस है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जिसके अंदर बहुत सारी संभावना है और इसी को देखते हुए कंपनी ने अपनी शुरुआत कर दी है इस बिजनेस के अंदर। और तो आने वाले समय देखिए या तो एआई का बिजनेस या फिर यूपीआई का बिजनेस, जो डिजिटल ट्रांजैक्शन का बिजनेस हो, ये सारे बिजनेस काफ़ी कमाल कर सकते हैं और आने वाले समय ये फ्यूचर दिखाई दे रहे हैं। ऐसे में ये infibeam एवेन्यू बड़ी बड़ी कंपनियों को टक्कर देने को बिल्कुल तैयार है। तो जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है उनके लिए तो अच्छा मौका है कि खरीदारी कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर थोड़ा सा बाजार में भी दूर रहे, एक बार बाजार स्टेबल हो उसके बाद में ही खरीदारी करें, क्योंकि हो सकता है गिरावट कुछ और बढ़े, क्योंकि मिली जुली सरकार बनने की संभावना तो दिख ही रही है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.